हाय, ये देख रहे हो डेथ बाय चॉकलेट, सुना कभी डेजर्ट का नाम? ये उसका बाप है बाप। <laughs> चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम कोई मैदा, कोई आटा, कोई सूजी यूज़ नहीं करेंगे, इसके अंदर ज़रूरत ही नहीं है। बहुत इजी, और इसमें इंग्रेडिएंट्स भी ना बहुत कम चाहिए और ऐसे चाहिए जो कि ईज़िली हमारे घर पे अवेलेबल होते हैं, मतलब ज़्यादा ताम झाम नहीं करना पड़ेगा आपको। दो अंडे लिए, दो बनानास लिए, दोनों चीज़ें हमें ईज़िली मिल जाती है। उप्स, थोड़ा गला हुआ लगा, उसको मैं हटा रही हूँ इससे पहले कि कमेंट्स आए कि ये गला हुआ डाल दिया, वो वाला पार्ट निकाल दिया था। फिर मैंने लिए तीन साढ़े तीन चम्मच कुछ कोको पाउडर और एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, जो छोटा वाला आता है ना टीस्पून, वो। इसको सब चीज़ों को, चार चीज़ है सिर्फ ये, इनको हम मिक्सर में घुमा देंगे, ब्लेंड कर दो पूरा का पूरा। और किसी भी केक टिन में जिसमें भी आप बनाते हो, कुकर में बनाओ, अवन में बनाओ, माइक्रोवेव में बनाओ, जैसे मेरे पास ओ टी जी है मैं उसमें बनाती हूँ, किसी मर्जी में बनाओ, जिस तरीके से आप अपना यूजुअल बनाते हो। और इसको बनाने में मेरे ख्याल से छः सात मिनट लगे थे, फिर भी अंदाज़ा है ये तो आप टूथपिक से चेक कर सकते हो, आपको समझ में आ जाएगा देखते कि वो बन गया या नहीं बन गया, क्योंकि अलग अलग जगह हल्का सा टाइम आगे पीछे जाता है। फिर आती है बात बहुत मस्त चीज़ की, ये मेल्टेड चॉकलेट देख लो, जो थिक मेल्टेड चॉकलेट आती है, ये बहुत सारी चीज़ों में यूज़ आएगी। मैंने ना एक चौथा कप लिया चॉकलेट चंक्स का, कंपाउंड था ये, आप डेयरी मिल्क डार्क चॉकलेट जोन सी, मतलब अमूल की डार्क चॉकलेट या डेयरी मिल्क भी ले सकते हो <laughs> समझ गए ना। तो और हल्का सा मक्खन लिया, अमूल बटर वाला ही लिया, बिल्कुल एक टीस्पून जितना। इन तीनों चीज़ों को ना मैंने मिक्स कर दिया, मेल्ट कर दिया, मैंने माइक्रोवेव में रखा, थर्टी सेकेंड निकाला, चम्मच से घुमाया, फिर फिर पंद्रह बीस सेकेंड रखा, उतने में हो गया मेल्ट। इससे ना इसके ऊपर जो चॉकलेट की लेयरिंग लगी है ना, वो बहुत मस्त दिख रही है, बहुत थिक है, बहुत अच्छी लग रही है। दूध जो था वो जितनी हमने चॉकलेट ली थी ना उससे आधा था, ठीक है। और इस तरीके से हम पूरी चॉकलेट को बिछा देंगे अपने केक के ऊपर। ओ बेटे, ये देख रहे हो, मस्त लग रहा है ना। आप अगर अपने मम्मा के लिए बनाओगे मदर्स डे, क्योंकि आ रहा है, मुझे नहीं पता, आप, आप ये बाद में भी वीडियो देख सकते हो, पर अगर आप अभी बना रहे हो क्योंकि दो चार दिन में, तो बेटे मम्मी तो बोलेगी बेटा बाहर से लाए हो, झूठ बोल रहे हो, क्यों लेकर आए बाहर से, बट अब आप तो घर पे ही बना रहे हैं और इंग्रेडिएंट्स भी है। अच्छा गाइज, इन केस आपको एगलेस, मतलब आप एग्स यूज़ नहीं करते, वेजिटेरियन हो, तो मैंने ना दो चार दिन पहले ही एक ओरियो केक की रेसिपी शेयर करी थी, आप वो बना सकते हो। बस वो मैंने मग में बनाया था, उसकी क्वांटिटी डबल कर दो तो आपका ओरियो केक बन जाएगा। ईजी है, दो तीन इंग्रेडिएंट्स चाहिए, बहुत ईजिली बन जाएगा वो भी, अगर आप एगलेस कुछ ढूंढ रहे हो तो। ये देख रहे हो बेटे दी मस्त है। गाइस I know थोड़ा लग सकता है कि अरे ये मैदा वगैरह कुछ भी नहीं था इसके अंदर, तो ये कैसा होगा खाने में, बट ये अच्छा था, I like it. बस आज के लिए इतना ही। I hope आपको पसंद आया हो, बहुत अच्छा लग रहा है ना। I hope आपको पसंद आया हो। लाइक कर देना वीडियो, share कर देना और कमेंट करके बताओ कैसा लगा, और नया हो तो subscribe.